नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 24 दिसंबर, शनिवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने शनिवार को कहा कि राज्य में शिक्षक भर्ती की सामान्य ज्ञान परीक्षा को एहतियातन निरस्त किया गया है, ताकि युवाओं के साथ कोई अन्याय न हो पाए। गहलोत ने ट्वीट किया, आज 9 बजे से 11 बजे के बीच होने वाली शिक्षक भर्ती की सामान्य ज्ञान परीक्षा को एहतियातन निरस्त किया गया है, ताकि किसी भी मेहनतकश युवा के साथ कोई अन्याय न हो। उन्होंने लिखा, बाकी परीक्षाएं यथावत जारी रहेंगी। सरकार किसी भी युवा के साथ अन्याय नहीं होने देगी और दोषियों को सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा, भर्ती परीक्षाओं में पारदर्शिता के लिए हमारी सरकार ने सख्त कानून बनाया है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भले ही अपने हर कार्यक्रम में सरकार के गुड गवर्नेंस की बात करते हों, लेकिन अब भी राजस्थान में लाखों लोगों को उनसे शिकायत है, जिन्होंने उनके कई कामों को लेकर शिकायत की है। अब ये शिकायतें जनवरी के दूसरे सप्ताह में लेटर के रूप में उनके आवास पर जाएगी। ऐसे में सीएम के आवास पर एक साथ लाखों शिकायतों का अंबार लग जाएगा। अब देखना होगा कि सीएम अशोक गहलोत इन शिकायतों पर गौर करते हैं या नहीं, क्योंकि इन्हें लाने वाला डाकिया उनका विरोधी दल भाजपा है। अब भाजपा के ये खत हकीकत है या फिर गुड गवर्नेंस का परिणाम, इसका तो समय आने पर ही पता लग पाएगा। राजस्थान न्यायिक कर्मचारी संघ के बैनर तले कर्मचारी सुभाष मेहरा के मामले में सामूहिक कार्य बहिष्कार के संबंध में हाईकोर्ट प्रशासन ने लिखित आदेश अब जारी किया है। इसमें सभी जिला एवं सत्र न्यायाधीश को कहा गया है कि वे कर्मचारियों की छुट्टियां स्वीकृत करें, यानी कर्मचारियों की छुट्टियां उनकी सीएल, पीएल या अन्य हेड से स्वीकृत की जाएंगी। अवकाश का वेतन नहीं काटा जाएगा। इसके साथ ही अवकाश की अवधि के दौरान किसी भी कर्मचारी के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्यवाही नहीं की जाएगी। राजस्थान में गलन भरी सर्दी का दौर जारी है। जयपुर में भी शीतलहर के बीच तेज सर्दी से आम जनजीवन अस्त व्यस्त है। सीकर, sriganganagar, टोंक, श्री माधोपुर समेत अन्य जगहों पर घना कोहरा भी छा रहा है। वहीं तापमान में लगातार हो रही गिरावट से दिन में ठिठुरन का एहसास होने लगा है। प्रदेश के अधिकतर जिलों में सुबह से घना कोहरा छाया रहा, जिससे विजिबिलिटी भी कम हो गई है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो तीन दिनों में पूरे प्रदेश में कड़ाके की ठंड पड़ेगी। बीती रात शुक्रवार को फतेहपुर का पारा चार दशमलव सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राजस्थान प्रदेश में बीजेपी की जन आक्रोश यात्रा स्थगित है, लेकिन जनसभाएं जारी हैं। बीजेपी की ओर से शनिवार को सात विधानसभा क्षेत्रों में सभाएं हो रही हैं। वहीं रविवार को बारह विधानसभा क्षेत्रों में जन आक्रोश सभाएं आयोजित की जाएंगी। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया स्पष्ट कर चुके हैं, जब तक राज्य और केंद्र सरकार की एडवाइजरी नहीं आ जाती तब तक सरकार के कुशासन के खिलाफ चल रही जनसभाएं कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल के साथ जारी रहेंगी। बीजेपी की ओर से प्रदेश में राज्य सरकार के खिलाफ जन आक्रोश आंदोलन चलाया जा रहा है।
sriganganagar के जवाहर नगर थाना क्षेत्र में साधुवाली स्थित गाजर मंडी में लगातार चोरियों से गाजर उत्पादक किसान परेशान हो गए हैं। किसान संघर्ष समिति व गाजर उत्पादक किसान संघ ने जवाहर नगर पुलिस थाने में प्रभारी को परिवाद देकर कार्यवाही करने की मांग की है। संघ के अध्यक्ष अमर बिश्नोई ने बताया कि गाजर मंडी में गाजर धोने वाली मशीनों से बारदाना, डीजल व अन्य सामान लगातार चोरी हो रहा है। तेईस दिसंबर की रात को कुछ युवकों को चोरी करते हुए किसानों ने देख लिया। किसानों ने चोरों को पकड़ने का प्रयास किया, लेकिन कोहरे का फायदा उठाते हुए चोर भाग गए। उन्होंने बताया कि इस संबंध में सूचना देने पर पुलिस मौके पर पहुंची और साधुवाली से चोरों को चोरी के सामान सहित पकड़ लिया। चीन में कोरोना फिर महामारी का रूप ले चुका है। इसके मद्देनजर भारत में भी अलर्टनेस शुरू हो चुकी है। देश समेत विदेशों से आने वाले हवाई यात्रियों के लिए विशेष दिशा निर्देश शनिवार से लागू होंगे। जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर भी कोविड 19 के तहत जांच और सुरक्षा व्यवस्थाएं बढ़ाई गई हैं। केंद्र सरकार के मुताबिक हर इंटरनेशनल उड़ान पर दो प्रतिशत यात्रियों को एयरपोर्ट पहुंचने पर कोविड 19 रैपिड आरटीपीसीआर की जांच से गुजरने की आवश्यकता होगी। इसके लिए एयरपोर्ट के अराइवल सेक्शन में अतिरिक्त सैंपलिंग काउंटर और बूथ बनाए गए हैं। यात्री अपना सैंपल देकर एयरपोर्ट से अपने गंतव्य की ओर प्रस्थान करेंगे। भरतपुर में राजस्थान लोक सेवा आयोग की तरफ से आयोजित सीनियर टीचर परीक्षा 2022 का पेपर लीक होने से पहले ही पर्यवेक्षक ने एक डमी अभ्यर्थी और असली अभ्यर्थी को पकड़ लिया। जिस अभ्यर्थी का पेपर था वो भी पेपर देने के लिए पहुंच गया, जिससे उसने अपनी जगह पेपर देने का सौदा तीन लाख में किया था, जिसके बाद डमी अभ्यर्थी भी पेपर देने के लिए पहुंच गया। दोनों के रोल नंबर, नाम, पिता का नाम सेम थे। इस पर पर्यवेक्षक को शक हुआ और उन्होंने पुलिस को सूचना दी। मास्टर आदित्येंद्र उच्च माध्यमिक विद्यालय के पर्यवेक्षक नीलमणि चौधरी ने बताया कि आज सेकंड ग्रेड में जीके का पेपर था। सेंटर पर एक अभ्यर्थी आया, जिसकी आईडी देखकर सेंटर में एंट्री दे दी गई। कुछ देर बाद सेम रोल नंबर का दूसरा अभ्यर्थी आया। बूंदी के तालेड़ा क्षेत्र में बेशकीमती जमीनों में फेरबदल और फर्जीवाड़ा करने वाले पटवारी सुधीर प्रताप सिंह को जिला कलेक्टर ने निलंबित कर दिया है। आरोपी पटवारी ने बिना आदेश के गैर खातेदारी की जमीनों में खातेदारी के अधिकार दिए थे। निलंबन के दौरान उनका मुख्यालय नैनवा रखा है। तहसीलदार ने 22 दिसंबर को पुलिस थाने में पटवारी के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाई थी। sriganganagar जिले में श्री विजयनगर की नगरपालिका उपाध्यक्ष ममता मिड्डा के खिलाफ पार्षदों ने अविश्वास जताया है। 20 पार्षदों के हस्ताक्षर युक्त ज्ञापन को जिला कलेक्टर को सौंप दिया गया है। अविश्वास प्रस्ताव पर बहुमत साबित करने के लिए जिला प्रशासन ने 2 जनवरी की तारीख तय की है। जानकारी के अनुसार उपाध्यक्ष ममता मिड्डा के कार्यकाल को दो वर्ष पूर्ण हो चुके हैं। उनके पति विकास मिड्डा ने बताया कि पार्षदों का शिष्टमंडल उनके पास आया था। उन्होंने कारण पूछा तो पार्षद कारण नहीं बता सके। विकास कार्यों के लिए वो सभी पार्षदों के साथ हैं।
राजस्थान में बार बार प्रतियोगी परीक्षाओं के पेपर लीक की घटनाएं होने से अभ्यर्थियों में आक्रोश बढ़ता जा रहा है। आज वरिष्ठ अध्यापक पात्रता परीक्षा के जीके का पेपर लीक होने के बाद अभ्यर्थियों ने आक्रोश जताया। भीषण ठंड में दूर दराज से हनुमानगढ़ जिले में पेपर देने आए अभ्यर्थियों को जब पेपर लीक होने की जानकारी मिली तो उनमें आक्रोश फैल गया। आक्रोशित अभ्यर्थियों ने दोषियों पर सख्त कार्रवाई की मांग रखी, साथ ही जिम्मेदार अधिकारियों से नैतिकता के आधार पर पद छोड़ने की भी मांग रखी। वहीं राजस्थान में बार बार पेपर लीक होने पर पूर्व मंत्री डॉक्टर राम प्रताप ने राजस्थान सरकार की कार्यशैली पर सवाल उठाए और कहा कि बार बार पेपर लीक होने से हजारों नौजवानों के भविष्य के साथ राजस्थान सरकार खिलवाड़ कर रही है। लंपी बीमारी से उभरे गौवंश पर अब राजस्थान सरकार की कृपा होने वाली है। प्रदेश के 10 जिलों में करीब 7 करोड़ का बजट इन पंजीकृत गौशालाओं के लिए मिला है, जिससे गौशालाओं में गायों के लिए शेड निर्माण व चारा भंडारण के काम करवाए जाएंगे। 10 जिलों की इकहत्तर पंजीकृत गौशालाओं को छह करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार की सहायता राशि की प्रशासनिक स्वीकृति शुक्रवार को जारी की गई। राज्य गौ सेवा आयोग के उपाध्यक्ष सुमेर सिंह राजपुरोहित ने बताया कि गौशाला विकास के लिए पंजीकृत गौशालाओं से प्राप्त प्रस्तावों के अनुसार शुक्रवार को गौपालन निदेशालय ने इस राशि की प्रशासनिक स्वीकृति जारी कर दी है। अजमेर में भूमाफियाओं से साठगांठ करना कृष्णगंज पुलिस थाने की चौकी के प्रभारी एएसआई, हेड कांस्टेबल व कांस्टेबल को भारी पड़ गया। पीड़िता की शिकायत पर पुलिस महानिरीक्षक रूपेंद्र सिंह ने तीनों को सस्पेंड कर अजमेर से बाहर टोंक भीलवाड़ा में लाइन हाजिर कर दिया है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। जैसलमेर के रासला पंचायत के सांवता गांव में भेड़ बकरियों में बीमारी चल रही है। इस बीमारी के कारण दो महीने में अब तक लगभग करीब 300 भेड़ बकरियां मर चुकी हैं। गांव के पशुपालक परेशान हैं और पशुपालन विभाग पर आरोप लगा रहे हैं कि वे पशुओं को दवाई उपलब्ध नहीं करवा रहे हैं। पशुपालन विभाग का कहना है कि इस बीमारी की वैक्सीन अभी तक आई नहीं है, जैसे ही उपलब्ध होगी हम वैक्सीन लगा देंगे। वहीं पशुपालकों का कहना है कि हम बिना दवाई के अपने पशुओं को दर्दनाक मौत से मरते हुए देख रहे हैं। स्वामी विवेकानंद संदेश यात्रा शनिवार को झुंझुनू पहुंची। यहां पहुंचने पर विभिन्न संगठनों की ओर से यात्रा का जोरदार स्वागत किया गया। शोभा यात्रा में विभिन्न स्कूलों के बच्चों ने हिस्सा लिया। जिस जगह से शोभा यात्रा निकली, भारत माता की जय, वंदे मातरम के नारे गूंज उठे। जगह जगह पुष्प वर्षा हुई। सबसे पहले यात्रा चूरू बाईपास रोड पर पहुंची। इसके बाद इंदिरा नगर स्थित केशव आदर्श विद्या मंदिर के खेल मैदान में पहुंची। यहां से पुलिस एसपी मृदुल कच्छावा ने यात्रा को हरी झंडी दिखाई। इसके बाद यात्रा एक नंबर रोड होते हुए शहीद जेपी जानू स्कूल तक पहुंची। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।